आप देखना शुरू कर चुके हैं द डिबेट और आज हम बात करेंगे UTTAR PRADESH में एक चक्रव्यूह रचा जा रहा है UTTAR PRADESH के विधानसभा चुनाव के ठीक पहले। तो क्या गठबंधन की राजनीति UTTAR PRADESH में कोई नया गुल खिलाने जा रही है? आज इसी विषय पर गंभीर परिचर्चा आयोजित की गई है। बहनों भाई, UTTAR PRADESH में अब महज पांच महीने के बाद असेंबली का इलेक्शन होने जा रहा है। UTTAR PRADESH के आम चुनाव पर पूरे देश की नजर होगी और UTTAR PRADESH का चुनाव कई पार्टियों के लिए बेहद निर्णायक, राजनीतिक तौर पर बहुत ही डिसाइसिव होने जा रहा है। उनके सामने करो या मरो की स्थिति है। लिहाजा ये चुनाव सिर्फ UTTAR PRADESH का ही चुनाव नहीं, बल्कि मैं उसको इस परिप्रेक्ष्य में मानता हूं कि ये देश का चुनाव है और UTTAR PRADESH चुनाव की हार और जीत इस देश की राजनीति की दिशा, दशा, चाल, चरित्र और चेहरा सब कुछ तय करने वाला है। तो UTTAR PRADESH की जनता के मन में क्या है, इसका जवाब आपको मिलेगा फरवरी और मार्च में। लेकिन उसके पहले हमें जानना यह जरूरी है कि UTTAR PRADESH के राजनीतिक दलों के मन में क्या है, इनकी पार्टी के मुखियाओं के मन में क्या चल रहा है और UTTAR PRADESH में किस प्रकार का चक्रव्यूह रचा जा रहा है। आज ये परिचर्चा इसलिए बहुत ही आवश्यक है क्योंकि कल समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने पीटीआई को एक इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा कि बहुजन समाज पार्टी और कांग्रेस ये तय करे कि उसे किससे लड़ना है, समाजवादी पार्टी से या फिर भारतीय जनता पार्टी से, तय उन्हें करना है। समाजवादी पार्टी ने BJP से लड़ने का निश्चय किया है। अखिलेश यादव के मन में यह बात क्यों आई? क्या वाकई में कोई वैचारिक गठबंधन की आवश्यकता UTTAR PRADESH में है? क्या BJP को हराने के लिए कोई महागठबंधन UTTAR PRADESH में बनेगा, या फिर वैचारिक तौर पर सभी विपक्षी पार्टियों में BJP के खिलाफ कोई एकता बनेगी? कई बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है और पिछले सप्ताह आपको याद हो तो प्रियंका गांधी लखनऊ आई थी। पत्रकारों ने जब उनसे सवाल गठबंधन को लेकर किया तो उन्होंने गठबंधन की संभावनाओं को सिरे से खारिज नहीं किया और ये नहीं कहा कि गठबंधन नहीं करेंगे, यानी विकल्प कांग्रेस ने भी खुले रखे हैं। लेकिन आप अखिलेश यादव को देख लें या फिर कांग्रेस को देख लें या मायावती को देखें, इन तीनों के आपस में गठबंधन के अनुभव ठीक नहीं है। इसलिए बार-बार अखिलेश यादव ये कहते हैं कि चूंकि उनके पुराने अनुभव ठीक नहीं, इसलिए वो बड़ी पार्टियों के साथ कोई अलायंस में नहीं जाएंगे। तो क्या छोटी-छोटी पार्टियों का कोई बड़ा गठबंधन UTTAR PRADESH में भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देने के लिए पर्याप्त है? क्या BJP को हराना है तो गठबंधन बनाना है? क्या चल रहा है विपक्ष के मन में? और क्या यह गठबंधन की राजनीति UTTAR PRADESH में कोई नया गुल खिलाएगी? अभी BJP के पास सिर्फ अपना दल एक संगठन है और निषाद पार्टी का अभी स्थिति स्पष्ट नहीं है कि वो किधर जाएंगे। वो संजय निषाद ऐन वक्त पर डिसाइड करेंगे किधर जाएंगे।
ओम प्रकाश राजभर के संयुक्त भागीदारी मोर्चा में भी अभी बिखराव दिख रहा है, क्योंकि वो किसके साथ जा रहे हैं ये स्थिति स्पष्ट नहीं है। पर कमोबेश ऐसी तस्वीर प्रस्तुत हो रही है कि ऐसा लग रहा है कि ओम प्रकाश राजभर समाजवादी पार्टी के गठबंधन का हिस्सा बनेंगे, लेकिन तब ओवैसी की क्या भूमिका होगी? मुसलमानों के बीच असदुद्दीन ओवैसी की भूमिका को लेकर बड़ी गंभीर चर्चाएं हैं। अगर ओवैसी अकेले लड़ने जाते हैं तो समाजवादी पार्टी या बीएसपी या विपक्ष को कितना नुकसान पहुंचाएंगे, या वो अपनी पार्टी को कितना फायदा पहुंचाएंगे? दूसरी बात, असदुद्दीन ओवैसी को कोई भी पार्टी UTTAR PRADESH में अपने साथ लेने को तैयार क्यों नहीं है? ये एक बड़ा यक्ष प्रश्न है कि कोई उनको अपनाना नहीं चाहता। कारण क्या है? इसके कारणों की हम आज समीक्षा भी करेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्या गठबंधन वाकई में UTTAR PRADESH की राजनीति में कोई परिवर्तन लाने वाला है? और अखिलेश यादव ने यह बयान क्यों दिया कि कि बीएसपी और कांग्रेस तय करे कि वो किससे लड़ना चाहते हैं? इस बयान के राजनीतिक निहितार्थ बहुत हैं। आम आदमी पार्टी ये तय है कि लगभग वो समाजवादी पार्टी के साथ जाएगी, क्योंकि पिछले दिनों जिस तरह की तस्वीरें संजय सिंह और अखिलेश यादव की आई, उससे ये साफ है कि देर सबेर आम आदमी पार्टी उनका हिस्सा बनेगी। शिवपाल यादव भी कमोबेश समाजवादी पार्टी का ही हिस्सा बनेंगे, ये भी स्पष्ट है। यानी UTTAR PRADESH में दो पाले खींच रहे हैं, एक पाला वो है जो BJP के साथ है, दूसरा पाला वो है जो समाजवादी पार्टी के साथ है। बीएसपी ये स्पष्ट कर चुकी है कि वो किसी के साथ अलायंस पार्टनरशिप नहीं करेगी। यह अभी की तस्वीर है। सतीश चंद्र मिश्रा ब्राह्मणों की पॉलिटिक्स को लेकर इस वक्त UTTAR PRADESH के जनपदों का दौरा कर रहे हैं। 5 अगस्त से समाजवादी पार्टी भी UTTAR PRADESH में ब्राह्मण सम्मेलन करने जा रही है। ब्राह्मणों के बीच जो मैसेज है, जो संदेश है, उसका लाभ विपक्षी दल उठाना चाहते हैं। ब्राह्मण कम्युनिटी भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा सरकार के कामकाज के तरीके को लेकर नाराज है। अब हर राजनीतिक दल विपक्ष का इस नाराजगी को भुनाना चाहता है। इसीलिए गठबंधन का स्वरूप बहुत ही महत्वपूर्ण है बहनों भाइयों। इस डिबेट में जो बातें कही जा रही हैं, राजनीतिक तौर पर आप आगे चलकर देखेंगे तो महसूस करेंगे कि UTTAR PRADESH की राजनीति किधर जा रही है। जयंत चौधरी एक बड़ा फैक्टर बनकर उभरे हैं पश्चिम में। पश्चिम UTTAR PRADESH की काफी सीटों पर राष्ट्रीय लोकदल का बड़ा प्रभाव है। प्रभाव किसान आंदोलन की वजह से हुआ है और एक जाट मुस्लिम कॉम्बिनेशन विशेष तौर पर गुजरों को साथ जोड़कर एक बड़ा कॉम्बिनेशन तैयार हुआ है। ये कॉम्बिनेशन पहले हुआ करता था प्री BJP एरा। क्या वो वक्त लौटेगा और क्या समाजवादी पार्टी का उनका साथ पश्चिम UTTAR PRADESH में BJP के लिए मुश्किल करेगा? BJP के समक्ष संकट सिर्फ राजनीतिक दल या विपक्ष नहीं है, किसान आंदोलन भी पश्चिम UTTAR PRADESH में उनके लिए बड़ा संकट का सबब है, क्योंकि सितंबर से किसान आंदोलन और तेज होने जा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि नुकसान BJP को ही होगा। तो ये गठबंधन का गणित क्या है, ये व्यूह रचना किस लिए की जा रही है और इसके राजनीतिक निहितार्थ क्या है, इसका लाभ किसको है, एक गंभीर परिचर्चा है, बड़े गौर से सुनिएगा। पहले कुछ बयान सुने आप।
UTTAR PRADESH में क्षेत्रीय दल के नाम पर जिन दलों ने UTTAR PRADEsh में सरकारें बनाई, उन सरकारों के मॉडल से जनता त्रस्त हुई, इसलिए कई छोटे छोटे दलों का उदय हुआ है जो क्षेत्र विशेष में कुछ विधानसभाओं में अपनी हैसियत रखते हैं, अपनी क्षमता रखते हैं, जनाधार रखते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी आज सबसे बड़े दल के रूप में एक ऐसा ऐसी शक्ति बनकर उभरी है, ऐसी ताकत बनकर उभरी है जिससे लड़ने के लिए आज सारे दलों के पसीने छूट रहे हैं।
हयात लेके चलो, कायनात लेके चलो, चलो तो सारे जमाने को साथ लेके चलो। और यही आदरणीय अखिलेश यादव जी ने कहा है कि अगर हमें इस बुराई को खत्म करना है तो अपने साथ हमें लोगों को लेकर चलना होगा, और वही काम हम लोग कर रहे हैं।
भागीदारी संकल्प मोर्चा ने दस दलों का गठबंधन बनाया है और दसों दल जिस तरफ जाएंगे एकजुट होकर के उन्हीं की सरकार बनेगी, क्योंकि पूरे UTTAR PRADESH की जनमानस भारतीय जनता पार्टी के कार्यशैली से नाराज है। जो वादा 2017 में इन्होंने किया था उस वादों को उन्होंने पूरा नहीं कर पाया, इसलिए UTTAR PRADESH की जनता विकल्प की तलाश में है और विकल्प भागीदारी संकल्प मोर्चा UTTAR PRADESH की जनता के सामने दिख रही है।
UTTAR PRADESH की राजनीति में किसी छोटे दल की उपयोगिता से भी इनकार नहीं किया जाता है। कई बार ऐसा हुआ छोटे दलों ने बड़े बड़े दलों की सरकारें बनाई और गिराई हैं, लेकिन जो UTTAR PRADESH के आज के परिप्रेक्ष्य में देखें तो कांग्रेस पार्टी की अपनी महत्ता है।
UTTAR PRADESH के प्रमुख मुद्दे क्या हैं? बेरोजगारी मुझे लगता है कि UTTAR PRADESH का सबसे बड़ा मुद्दा है। किसानों की समस्या सबसे बड़ा मुद्दा है। महंगाई सबसे बड़ी समस्या है। बेरोजगारी, व्यापारी वर्ग अलग परेशान है, स्टूडेंट्स अलग परेशान हैं, निम्न मध्यम वर्ग, मध्यम वर्ग, सैलरी, सैलरीड क्लास, इन सब के सामने विकट समस्याएं उत्पन्न हो चुकी हैं। UTTAR PRADESH के लिए इस बार का चुनाव बहुत ही निर्णायक साबित होने जा रहा है। और आज की डिबेट में मेरे साथ उदयवीर सिंह समाजवादी पार्टी से हैं, डॉक्टर एम एच खान जाने माने।